हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज हम कुछ डिस्कशंस करेंगे Historical monuments of India. इसके पहले वीडियो में हमने डिस्कस किए थे कुछ जियोग्राफिक जियोग्राफी के बारे में, जो कि सॉइल एंड इट्स वेजिटेशंस, अगर नहीं देखा हुआ हो तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। तो आज हम डिस्कस करेंगे Historical monuments of India. So India के कुछ हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, उनके बारे में आज हम जानेंगे कहाँ क्या है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, the famous Golden Temple is located in which place of Punjab. यानी कि जो फेमस गोल्डन टेम्पल है वो पंजाब के कौन से प्लेस में है? Option number A Chandigarh, option number B Patiala, option number C Amritsar और ऑप्शन नंबर डी लुधियाना। तो इन चार ऑप्शंस में से इसका राइट आंसर होता है, ये होता है अमृतसर, ठीक है। So the famous Golden Temple is located in Amritsar, ठीक है। देन इसके बाद क्या क्वेश्चन आता है? इसके बाद क्वेश्चन आता है, the famous Qutub Minar which is located in Delhi created by whom, ठीक है। ये जो कुतुब मीनार है जो कि दिल्ली में है, ये किसके द्वारा किया गया था? Option number A Shahjahan, option number B Akbar, option number C Jahangir और ऑप्शन नंबर डी कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इन चारों में से इसका राइट आंसर होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। इसने इसी ने ही कुतुब मीनार को क्रिएट किया था या बिल्ड किया था, ठीक है। Then Jama Masjid which was created by Shahjahan is located in which state of India, ठीक है। जामा मस्जिद जो शाहजहां के द्वारा तैयार किया गया था वो कौन से स्टेट में है India के? Option number A Uttarakhand, option number B Uttar Pradesh, option number C Karnataka, option number D Tamil Nadu. तो ये जामा मस्जिद जो है वो आगरा में है। कहाँ है? आगरा, जो कि यूपी में होता है, ठीक है। सो इसका राइट आंसर होता है option number B Uttar Pradesh, ठीक है। Then Arambagh was build by whom. Arambagh किसके द्वारा बिल्ड किया गया था? Option number A Akbar, option number B Babur, option number C Shahjahan और ऑप्शन नंबर डी नूरजहान, ठीक है। तो ये जो आरामबाग ये कहाँ है? ये ये भी आगरा में है और ये बिल्ड किया गया था बाबर के द्वारा, ठीक है। सो इसका राइट आंसर होता है option number B Babur. So Arambagh was built by Babur, ठीक है। Then which of the following is not located in Agra. इन इनमें से कौन एक प्लेस है जो कि आगरा में नहीं है? Option number A Moti Masjid, option number B Akbar tomb, option number C Jantar Mantar, option number D Sheesh Mahal. ठीक है, सो इन चारों में से इसका राइट आंसर होता है जंतर मंतर, जो कि आगरा में लोकेटेड नहीं है। ठीक है, ये आगरा में लोकेटेड नहीं है। Then Anand Bhawan which was built by Motilal Nehru is located in which state in which city of India? Anand Bhawan जो कि मोतीलाल नेहरू के द्वारा क्रिएट किया गया था is located in which state of India? वो कौन से स्टेट में, सॉरी स्टेट नहीं सिटी, कौन से सिटी में वो लोकेटेड है? Option number A Kolkata, option number B Hyderabad, option number C Allahabad, option number D Lucknow. So इसका राइट आंसर होता है इलाहाबाद। सो इलाहाबाद में आनंद भवन बिल्ड किया गया था किसके द्वारा? मोतीलाल नेहरू के द्वारा। ठीक है, then Saint George Fort which was built by East India Company in which state of India? So Saint George Fort जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बिल्ड किया गया था, ये कौन से स्टेट में है? Option number A Maharashtra, option number B Karnataka, option number C Tamil Nadu और ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश। ये सेंट जॉर्ज फोर्ट जो है ये चेन्नई में, कहाँ? चेन्नई में, चेन्नई में इसको बिल्ड किया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। सो इसका राइट आंसर होता है सी तमिलनाडु। ठीक है, then Meenakshi temple is located in which place? Meenakshi temple कौन से प्लेस में लोकेटेड है? Option number A Chennai, option number B Madurai, option number C Srinagar और option number D none of these. इन चारों में से कुछ भी नहीं है। सो, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा मदुराई। सो, मदुराई में मीनाक्षी टेम्पल लोकेटेड है। सो, इसका कंफ्यूजन आएगा मीनाक्षी और कामाक्षा टेम्पल। ठीक है, कामाक्षा टेम्पल कहाँ है? वो श्रीनगर में है। ठीक है, कामाक्षा टेम्पल जो है वो श्रीनगर में है। सो, मीनाक्षी और कामाक्षा टेम्पल ये दोनों में थोड़ा कंफ्यूजन आएगा, इसको थोड़ा नोट कर लीजिए। ठीक है, सो इसका राइट आंसर होता है option number B Madurai. So Madurai में मीनाक्षी टेम्पल लोकेटेड है। देन आधे दिन का झोपड़ा which was built by Qutubuddin Aibak is located in which place? आधे दिन का झोपड़ा जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बिल्ट किया गया था वो कहाँ लोकेटेड है? Option number A Allahabad, option number B Ajmer, option number C Agra और option number D Chennai. So ये आधे दिन का झोपड़ा जो है ये अजमेर में बिल्ड किया गया था, जो कि अजमेर कहाँ है, कौन से स्टेट में? ये होता है राजस्थान, ठीक है, राजस्थान में ये लोकेटेड है, ठीक है। सो इसका राइट आंसर होता है Ajmer. Then Hawa Mahal which was in Jaipur created by whom. Hawa Mahal जो कि जयपुर में है वो किसके द्वारा क्रिएट किया गया था या बिल्ड किया गया था, ठीक है। So option number A Rajendra one, option number B Gupta rulers, option number C Maharaja Pratap Singh, option number D none of these. So इसका राइट आंसर होता है महाराजा प्रताप सिंह, जो कि जयपुर में एक बड़ा ही बड़ा ही बहुत ही बड़ा शक्तिशाली रूलर्स थे, वो हवा महल को क्रिएट किए थे, ठीक है। Then Victoria Memorial was built by whom. Victoria Memorial जो कहाँ है? विक्टोरिया मेमोरियल जो कोलकाता में है, ठीक है। विक्टोरिया मेमोरियल जो कोलकाता में है वो किसके द्वारा क्रिएट किया गया था? Option number A Tughlaq dynasty, option number B Gupta rulers, option number C Akbar और option number D none of these. So इसका राइट आंसर होगा नॉन ऑफ दीज, क्योंकि ये जो विक्टोरिया मेमोरियल है ना, ये किसके द्वारा बिल्ड किया गया था? ये ब्रिटिश कंपनी के द्वारा, ठीक है। सो ब्रिटिश रूलर्स होगा इसका right answer. Then the largest dome of India Gol Gumbaz is located in which of the following place. Gol Gumbaz इन तीन ऑप्शंस में से कौन से प्लेस में लोकेटेड है? डोम का मतलब होता है जो सर्कुलर टाइप का, सर्कुलर टाइप का बिल्डिंग, ठीक है। सो ये कहाँ लोकेटेड है? Bijapur Karnataka, option number B Bengaluru Karnataka, option number C Mysore Karnataka. So इन तीनों में से ये इसका राइट आंसर होता है बीजापुर कर्नाटक। बीजा कर्नाटक का बीजापुर में गोल गुम्बज लोकेटेड है। सो ये था आज का कुछ क्वेश्चंस। देन अगर वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं कर रहे हो या सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो कैसे चलेगा भाई, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। सो इसके बाद हम कुछ डिस्कशंस करेंगे और जो रेस्ट होता है Historical monuments जो कि exam में बार-बार ही आता है, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इसके बाद के वीडियो में, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, कमेंट भी कीजिए और अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किए हो तो प्लीज़ एक subscribe कर दीजिए, ठीक है। धन्यवाद।